हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल INDIAN KNOWLEDGE। आज हम माही यानी कि MSDHONI के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेने वाले हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलो चलते हैं हम हमारे वीडियो की तरफ।
पूरा नाम महेंद्र सिंह धोनी। जन्म सात जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी। जन्म रांची, झारखंड, भारत। उपनाम Mahi, MSD, MS, captain cool, Thala. कद पाँच फीट ग्यारह इंच। बल्लेबाजी की शैली दाएँ हाथ से। गेंदबाजी की शैली दाएँ हाथ से मध्यम गति। भूमिका विकेटकीपर बल्लेबाज।
महेंद्र सिंह धोनी का जन्म झारखंड के रांची में एक मध्यम वर्गीय राजपूत परिवार में हुआ। उनके पिता का नाम पान सिंह व माता का श्रीमती देवकी देवी है। उनके पैतृक जहां उनके पिताजी श्री पान सिंह मेकॉन कंपनी के जूनियर मैनेजमेंट वर्ग में काम करने लगे। मेकॉन लिमिटेड यह कंपनी केंद्र सरकार के स्वामित्व वाली एक सार्वजनिक क्षेत्र में आने वाली कंपनी है। रांची में पान सिंह और उनके परिवार को रहने के लिए सरकारी निवासस्थान मिला था। धोनी की माता श्रीमती देवकी देवी एक साधारण गृहिणी थी। धोनी की एक बहन है जिसका नाम है जयंती और एक भाई है जिसका नाम है नरेंद्र। धोनी का बड़ा भाई नरेंद्र राजनीति में कार्यरत है और उनकी बहन जयंती गुप्ता एक शिक्षिका है। पहले धोनी के बाल लंबे हुआ करते थे जो अब उन्होंने कटवा दिए हैं, कारण वे अपने पसंदीदा पसंदीदा बॉलीवुड स्टार जॉन अब्राहम जैसे दिखना चाहते थे। धोनी एडम गिलक्रिस्ट के प्रशंसक है और बचपन से ही उनके आराध्य है। उन, उनके क्रिकेट सहयोगी सचिन तेंदुलकर, बॉलीवुड अभिनेता अमिताभ बच्चन और गायिका लता मंगेशकर है। धोनी द एवी जवाहर विद्यालय मंदिर शामली में पढ़ते थे। अभी उसका नाम जे वी एम शामली है। धोनी को बैडमिंटन और फुटबॉल इन दोनों खेलों में विशेष रुचि थी। इंटर स्कूल प्रतियोगिता में धोनी ने इन दोनों खेलों में स्कूल का प्रतिनिधित्व किया था, जहां उन्होंने बैडमिंटन व फुटबॉल में अपना अच्छा प्रदर्शन दिखाया, जिस कारण वे जिला व क्लब लेवल में चुने गए थे। धोनी अपने फुटबॉल टीम के गोलकीपर भी रह चुके हैं। उन्हें लोकल क्रिकेट क्लब में क्रिकेट खेलने के लिए उनके फुटबॉल कोच ने भेजा था। हालांकि उसने कभी क्रिकेट नहीं खेला था, फिर भी धोनी ने अपने विकेट कीपिंग के कौशल से सबको प्रभावित किया और कमांडो क्रिकेट क्लब के उन्नीस सौ और उन्नीस सौ अट्ठानवे में नियमित विकेटकीपर बने। क्रिकेट क्लब में उन्हें अच्छे प्रदर्शन के कारण उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे सीज़न में वीनू मांकड़ ट्रॉफी में और अंडर सिक्सटीन चैंपियन में चुने गए, जहां उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया। दसवीं कक्षा के बाद ही धोनी ने क्रिकेट की ओर विशेष ध्यान दिया और बाद में वे एक अच्छे क्रिकेटर बन उभरे।